मेरे प्यारे प्यारे साथियों, दोस्तों, बच्चों, नमस्कार आप सभी को। तो आज हम फिर से आगे चल रहे हैं concentration of solution में। अब तो मजा आ रहा होगा। Concentration of solution बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये लगा लो आप किसी भी कंपटीशन में चले जाओ, मैं बार बार आपको कह रहा हूं, हर टाइप के न्यूमेरिकल आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा रहा हूं। नीट के, जेई के, कंपटीशन के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो भी किस टाइप के आ सकते हैं, वो भी ये एक <clears throat> चल रहा है। जो कोई भी प्रॉब्लम रह जाएगी, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, हम कोशिश करेंगे जनवरी में नीट का बैच लेके आने की, जेई का बैच लेके आने की। अगर आपका साथ बना रहा तो लाइव सेशन के लिए आप हमें जल्दी से जल्दी पहुंचाइए ताकि हम लाइव सेशन ले सकें। यूट्यूब की कुछ कंडीशंस होती हैं, उनके अकॉर्डिंग हमें लाइव सेशन स्टार्टिंग में नहीं मिल सकता, तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम लाइव सेशन तक पहुंचे। लाइव सेशन तक पहुंचने के बाद में आपको साथ साथ प्रॉब्लम भी ले सकते हो, आप इजीली पूछ सकते हो। फिर आपके समय के अकॉर्डिंग, जैसा आपका समय होगा उसी के अकॉर्डिंग हम लाइव सेशन लेंगे, फिजिक्स का भी केमिस्ट्री का भी। तो लास्ट टाइम हमने molality को किया था, लेकिन मैंने कहा था कंप्लीट नहीं हुआ था, लेकिन उससे पहले molality में आगे बढ़ने से पहले हम molality देख लेते हैं। पहले हम इनके बारे में सिंपल जान लेते हैं, फिर अलग तरीके से जानेंगे। तो आज हम देख लेते हैं molality. Molality को ले लेते हैं हम। Molality क्या कह रही है अभी, molality क्या होती है? It is denoted by small m. इसको किससे डिनोट किया जाता है अभी? स्मॉल एम से डिनोट किया जाता है। Molality is denoted by small m. Molality को हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, और molality को हम किससे डिनोट करते थे? कैपिटल एम से। कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, बहुत ही सिंपल सा माइनर सा डिफरेंस है, ज्यादा कुछ भी नहीं है इसके अंदर molality में। ये क्या कर रहा है, उस बार हमने क्या लिया था, वॉल्यूम लिया था solution का एक लीटर molality के केस में। लेकिन अब पहली बात तो आपको सॉल्वेंट लेना है। आपको क्या लेना अभी, सॉल्वेंट लेना है। और सॉल्वेंट का भी क्या लेना, मास लेना है। कितना मास लेना है, वन किलोग्राम। जब आपका सॉल्वेंट का मास वन किलोग्राम होगा तो उसके अंदर number of moles of solute कितने हैं, number of moles of solute, number of moles of solute in one kilogram solvent, in पर वन पर केजी सॉल्वेंट। अगर आपके पास सॉल्वेंट का मास एक किलोग्राम है तो उसके अंदर सॉल्यूट के कितने मोल्स प्रेजेंट हैं, उसी को हम नाम देते हैं भाई molality. तो number of moles of solute, number of moles of solute, moles of solute present in, present in per kilogram solvent, present in per kilogram solvent, present in per kilogram solvent, per KG solvent में कितने number of moles of solute present है, उसे हम क्या नाम देते हैं, उसे हम नाम देते हैं molality. इस बार आपने वहां पे लिया था वॉल्यूम ऑफ the solution, लेकिन यहां पे क्या लेना, मास लेना, वो भी किसका, सॉल्वेंट का, कितना, एक केजी लेना है। लेकिन हर बार सॉल्वेंट का मास एक केजी नहीं दिया जाएगा, तो उसके लिए जैसे molality में फॉर्मूला बना था वैसे ही इसमें बना लेते हैं। तो molarity will be equal to क्या हो जाएगा, मोल्स ऑफ सॉल्यूट, वो तो ऊपर आएंगे ही आएंगे, Moles of solute divide में क्या करोगे अभी? मोल्स ऑफ सॉल्यूट डिवाइड में क्या करोगे? डिवाइड में करोगे mass of solvent in kilogram, mass of solvent in kilogram. अब आप देख सकते हो इसके अकॉर्डिंग मैं इसकी एक बार यूनिट बना लेता हूं। क्या बन गई? ऊपर है मोल्स, तो यूनिट क्या बन गई? मोल। नीचे क्या है? केजी, केजी ऊपर जाएगा, इनवर्स हो जाएगा, तो मोल पर किलोग्राम हो गया, नहीं हो गया? मोल पर किलोग्राम का मतलब कितने मोल्स सॉल्यूट के पर किलोग्राम सॉल्वेंट में है, मोल पर किलोग्राम। इसलिए Molality की जो यूनिट है, ओ, सॉरी फॉर्मूला, वो क्या होता है? Number of moles of solute divide में क्या होता है? Mass of solvent in kilogram. यानी कि एक केजी अगर सॉल्वेंट होगा तो उसमें कितने सॉल्यूट के मोल्स प्रेजेंट है उसे बोलते हैं Molality. या Molality की यूनिट क्या होगी? मोल पर किलोग्राम। अरे मोल पर किलोग्राम ही तो कह रहा है, पर केजी सॉल्वेंट में कितने मोल्स प्रेजेंट है। तो यहां से बना लो आप, यूनिट तो यहां से भी बन रही है, मोल्स पर केजी, कितने मोल्स ऑफ सॉल्यूट है पर किलोग्राम सॉल्वेंट में, तो मोल पर किलोग्राम हो गया नहीं हो गया, तो यूनिट भी यही हो गई, मोर, मोल पर किलोग्राम। या इसकी यूनिट एक और लिखते हैं, मोलल भी लिखते हैं भाई, इसकी यूनिट हम क्या लिख सकते हैं? मोलल, तो इसकी यूनिट आप मोलल भी लिख सकते हो। या स्मॉल एम लिखा हुआ हो किसी के आगे तो उसका मतलब क्या होता है? Molality ही होता है। जैसे कि एक एग्जाम्पल पीछे हमने निकाला था, उसी से हम रिलेटेड देख लेते हैं। हमने क्या किया था, हमने किया था, मान लेते हैं मेरे पास कोई solution है और वो भी किसका है, मान लेते हैं मैंने solution माना NaOH का solution है, we have NaOH solution, NaOH का solution है। कितने Molality का है? NaOH का solution है 3.2 Molality का है, 3.2 Molality का NaOH का solution है, 3.2 Molality का NaOH का solution है, 3.2 Molality का NaOH का solution है। अगर आपके पास 3.2 Molality का NaOH का solution अगर है, 3.2 Molality का अगर NaOH का solution आपके पास है, तो आप क्या करोगे अभी? 3.2 Molality का NaOH का solution अगर आपके पास है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सीधी सी बात है, 3.2 Molality को मैं क्या लिख सकता हूं? 3.2 मोल पर किलोग्राम लिख सकता हूं, क्योंकि Molality की यूनिट मोल पर किलोग्राम, मतलब, मतलब ये है एक किलोग्राम सॉल्वेंट में कितने मोल्स प्रेजेंट है? 3.2। तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट आ गए आपके पास, मोल्स ऑफ सॉल्यूट कितने आ गए भी? Moles of solute 3.2। Moles of solute आपके पास कितने आ गए? 3.2 आ गए। मोल्स ऑफ सॉल्यूट कितने आ गए? 3.2। और उसमें मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है? उसके अंदर मास ऑफ सॉल्वेंट कितना प्रेजेंट है? उसके अंदर जो मास ऑफ सॉल्वेंट है वो कितना प्रेजेंट है? एक किलोग्राम है। इसका मतलब यही तो निकला, इसका मतलब यही तो निकला कि एक किलोग्राम सॉल्वेंट में कितने मोल्स प्रेजेंट है। तो Molality जो दी हुई हो उसका मतलब निकालना आना चाहिए, मतलब 3.2 मोल पर केजी, मतलब एक किलोग्राम सॉल्वेंट है और उसमें सॉल्यूट के जो मोल्स है वो कितने हैं? 3.2 हो गया भाई। ये आपके पास था Molality. अब इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल, सिंपल सा न्यूमेरिकल देख लेते हैं, फिर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी देखेंगे, फिर और धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। लेकिन न्यूमेरिकल देखने से पहले दो तीन बातें यहां से जो हमसे पूछी जाती हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं, क्या है उनको देखिए आप एक बार।
क्या कह रहा है अभी? ये कह रहा है आपके पास molality भी है और आपके पास molality भी है। Which is best term to, देखना अब क्वेश्चन ऐसे ऐसे बताता चलूँगा जो आपने कभी सुने भी नहीं होंगे और बहुत मजा आने वाला है। Molarity और molality में which is best term to express concentration, which is best, which is best to express concentration, which is best to express concentration. Concentration को एक्सप्रेस करने के लिए कौन सी बेस्ट टर्म है? Which is best to express concentration, molality and molarity, इन दोनों में से which is best to express concentration, concentration को एक्सप्रेस करने के लिए कौन सी बेस्ट टर्म है? आपसे अगर ऐसा कोई पूछे तो कौन सी बेस्ट टर्म होगी भाई यहाँ पे? Molality is the best term, molality is best term. Molality L I T Y है भाई, जिसको हम स्मॉल एम से लिखते हैं, वो is best term, ये बेस्ट टर्म है भाई। क्यों है ये बेस्ट टर्म, वो सुन लीजिए क्यों है भाई ये बेस्ट टर्म, क्योंकि अभी अभी आपने देखा molality में क्या यूज हो रहा है, सभी जगह मास यूज हो रहा है या मोल्स यूज हो रहे हैं, सभी जगह मोल्स यूज हो रहे हैं या मास यूज हो रहा है, सभी जगह मोल्स यूज हो रहे हैं या मास यूज हो रहा है। ये देखिए कहीं पे भी वॉल्यूम का जिक्र नहीं है, लेकिन molality के अंदर, molality के अंदर, molality में हमने पढ़ा था क्या यूज हो रहा था, वॉल्यूम यूज हो रहा था। और जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है, वॉल्यूम हमेशा टेम्परेचर के साथ चेंज हो जाता है, वॉल्यूम टेम्परेचर के साथ क्या हो जाता है, चेंज, लेकिन मास कभी भी टेम्परेचर के साथ चेंज नहीं होता है। अब आपने क्या किया, मान लेते हैं आज solution बनाया, आज का टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस है, दो तीन दिन बाद टेम्परेचर हो गया 20 डिग्री सेल्सियस, टेम्परेचर लो हो गया, टेम्परेचर लो होने पर वॉल्यूम चेंज, वॉल्यूम चेंज तो molality भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, तो molality भी क्या हो जाएगी, चेंज। इसलिए हम ऐसी कंसंट्रेशन की टर्म को नहीं ले सकते जो बार बार वेरिएट करे, हम ऐसी टर्म को लेंगे जो कांस्टेंट रहे। लेकिन molality में कोई चेंज नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि इसके अंदर मास यूज हो रहा है और mass have no effect of temperature, mass के ऊपर टेम्परेचर का कोई इफेक्ट नहीं होता, इसलिए molality is the best term. कौन सी टर्म है भाई, molality is the best term to express concentration. तो आपसे पूछा जा सकता है, कई बार पूछा हुआ, कंपटीशन में भी पूछा हुआ है, तो कौन सी बेस्ट टर्म है टू एक्सप्रेस कंसंट्रेशन, तो आपसे पूछा जा सकता है, हो जाएगा भी। ये था आपके पास molality और molarity में कौन बेस्ट है। एक आपसे क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, write one concentration term which is independent of temperature, write one concentration term which is independent of temperature. Temperature के ऊपर इंडिपेंडेंट कौन सी टर्म होती है, independent of temperature, independent of temperature. Temperature के इंडिपेंडेंट कौन सी टर्म होती है, टेम्परेचर के इंडिपेंडेंट कौन सी टर्म होती है, अगर टेम्परेचर के इंडिपेंडेंट मतलब जो टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती। अरे अभी अभी तो देखा था कौन सी होती है, molality. Molality में कोई वॉल्यूम यूज नहीं होता, जिसमें वॉल्यूम यूज होता है वो टेम्परेचर पे डिपेंड, लेकिन ये वॉल्यूम पे डिपेंड नहीं करती है, इसलिए टेम्परेचर के क्या हो गई, इंडिपेंडेंट हो गई। तो ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, हर तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो आपको पता होना चाहिए। तो which is the best term और कौन सी क्या है, अब एक क्वेश्चन और बनता है साथ साथ एक क्वेश्चन और बनता है, <clears throat> वो क्या है वो हम आगे देखेंगे। उससे पहले आप क्या कीजिए, अब आप एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं, फिर धीरे धीरे बढ़ेंगे आगे। कोई भी क्वेश्चन में डाउट रहता तो आप बोल देना, उसको हम सोल्व कर लेंगे। ये क्या कह रहा है अभी आपके पास, <clears throat> ये कह रहा है 112 ग्राम KOH dissolved in, dissolved in 650 gram water, 650 gram water. Calculate, calculate its molality, calculate its molality, calculate its molality. इसकी molality कैलकुलेट करो भाई, ये कह रहा है। कैलकुलेट करने से पहले फॉर्मूले पे ध्यान देते हैं, क्या था फॉर्मूला, ये लीजिए मैं फॉर्मूले पे ध्यान दे रहा हूं, बाकी सब बाद में देखेंगे, पहले फॉर्मूले पे आओ। क्या था भाई फॉर्मूला? सबसे पहले Molality का फॉर्मूला पढ़ा था, number of moles of solute. तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट को मैं क्या लिख सकता हूं, एनबी। डिवाइड में क्या था, mass of solvent in kilogram, और सॉल्वेंट ए होता है और सॉल्वेंट का मास क्या होता है, डब्ल्यू ए। सॉल्वेंट का मास क्या होता है, डब्ल्यू ए। अगर इसका मोलर मास पूछता ना तो एम ए होता, लेकिन ये मास पूछ रहा तो mass of solvent W A. लेकिन ये किलोग्राम में नहीं ग्राम में मिलेगा, तो इसको किलोग्राम में चेंज करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड करोगे, थाउजेंड कहां चला जाएगा, ऊपर चला गया। अब क्या एनबी को क्या लिख सकते हैं, नंबर ऑफ मोल्स को, ये भी हम पढ़ चुके हैं। Number of moles is equal to क्या होता है, जिसके मोल्स निकालने उसका वेट डिवाइड में उसका मोलर मास। अब बी के मोल्स निकाल रहे तो बी का वेट डिवाइड में मोलर मास ऑफ बी रख दो, यहां पे क्या हो जाएगा, तो डब्ल्यू बी अपॉन में एम बी, यहां पे नीचे डब्ल्यू ए है ही, मल्टीप्लाई वन थाउजेंड। ये बन गया अभी आपका Molality का फॉर्मूला। इसमें कोई डाउट हो तो बताओ। हो गया। फॉर्मूले के अकॉर्डिंग भी कैलकुलेट करवाऊंगा, हर तरीके से कैलकुलेट करवाऊंगा। अब देखिए आपके न्यूमेरिकल पे आ जाइए, आपके क्वेश्चन पे आ जाइए। 112 ग्राम KOH और वाटर कितना है, 650 ग्राम। किसकी अमाउंट ज्यादा है, वाटर की। इसके अमाउंट का मैं मतलब ये हो गया सोल्यूट, और सोल्यूट का मास कितना हो गया, सोचने की बात ही नहीं है, डब्ल्यू बी हो गया, कितना हो गया 112 ग्राम। बोलो भी समझ आया नहीं आया। उसके बाद क्या है, मोलर मास भी हमें चाहिए सोल्यूट। कौन सा सोल्यूट है, KOH। फिर से अपनी टेबल में लिख लीजिए भाई, KOH का मोलर मास 39 किसका होता है, पोटासियम का। ऑक्सीजन का कितना होता है 16, हाइड्रोजन का कितना होता है 1, सबको जोड़ो कितना आएगा 56। तो इसका मोलर मास एमबी भी आ गया। उसके बाद डब्ल्यू ए, डब्ल्यू ए कितना दिया हुआ है अभी, दिया हुआ है मास ऑफ सॉल्वेंट कितना दिया हुआ है 650। सब कुछ तो आपके पास है, फॉर्मूले में लगाना ही तो बाकी है। डब्ल्यू बी कितना है 112 मल्टीप्लाई 1000 डिवाइड एमबी, एमबी कितना है 56 मल्टीप्लाई डब्ल्यू ए, डब्ल्यू ए कितना है 650। ये लीजिए अभी आपके पास आ गया न्यूमेरिकल। यूनिट पक्का लिखोगे भाई, हो जाएगा। या दूसरा तरीका क्या है भाई, दूसरे तरीके से देख लो। 112 ग्राम KOH dissolved in ये लीजिए, यहीं पे कर लेते हैं। 112 ग्राम क्या दिया हुआ है, KOH। तो सोल्यूट कौन हो गया अभी हमारे पास, सोल्यूट हो गया KOH। कौन हो गया अभी, KOH। KOH आपके पास सोल्यूट है तो सीधी सी बात है, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। सोल्यूट के मोल्स बना लो, NB कैसे बनते हैं, सोल्यूट का वेट कितना था 112 ग्राम, डिवाइड में इसका मोलर मास कितना 56, कितने मोल्स आ गए 2 हो गया। दूसरा हमें क्या चाहिए, weight of solvent. Weight of solvent कितना था 650 ग्राम, उसको किलोग्राम में चेंज करने के लिए कितना कर दे 1000। ये लीजिए अभी। अब Molality का फॉर्मूला लगा दीजिए। Molality का क्या फॉर्मूला होता है, Molality का बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है, molality is equal to moles of solute, कितने आए 2, डिवाइड में mass of solvent in kilogram, तो 650 और ऊपर कौन चला जाएगा 1000। सोल्व कर लेना भी, मोल पर किलोग्राम में आंसर आएगा या Molality लिख देना उसके आगे। बताइए अभी इसमें कोई डाउट हो आपका। ये लीजिए अभी मैंने आपको दोनों तरीके से बता दिया है, ये लीजिए दोनों तरीके आपके सामने हैं, बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। हो गया होगा भी। अब देखिए तो न्यूमेरिकल, अब मजा आने वाला, अब धीरे धीरे देखते जाइए। अब ये लीजिए अभी हमारे पास आ गया है calculate the mass of urea required. पहला क्वेश्चन देख लीजिए, बड़े ध्यान से देखिए, calculate the mass of urea required, ये है भाई पहला question. Calculate the mass of urea required in making 0.25 molality aqueous solution.
sorry in making 2.5 kilogram of 0.25 molality aqueous solution. आपको एक एक्वस solution मतलब बनाना है। एक्वस का मतलब क्या है? एक्वस का मतलब है यहाँ पे वाटर सॉल्वेंट है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी बहुत ही ज्यादा कंपटीशन लेवल का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, समझने का है। ये चीजें समझ के बगैर नहीं आएँगी, पहले ध्यान से जो बोलता हूं उसको सुनिए। ये करा आपके पास 0.25 molality का एक्वस solution है और उस एक्वस solution का वेट है 2.5 किलोग्राम। अगर उस एक्वस solution का वेट 2.5 किलोग्राम है तो उसके अंदर यूरिया डाला हुआ है। यूरिया इसका मतलब सोल्यूट हो गया, एक्वस का मतलब है वाटर सॉल्वेंट हो गया और यूरिया सोल्यूट हो गया, तो उसके अंदर सोल्यूट का मास कितना है ये इसने पूछा है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है, कोई ज्यादा वो नहीं है। एक बार हम देख लेते हैं। तो देखिए मैं यहां पे इकट्ठा कर देता हूं इसको एक कोने में ताकि हमारा ये solution यहां से निकल जाए। ये लीजिए भाई, calculate the mass of urea required in making. Urea मतलब यहां पे सोल्यूट हो गया। एक एक चीज को अलग अलग रख रहा हूं भाई, ध्यान से देख लेना। फिर <clears throat> सबसे पहले यूरिया क्या है आपका सोल्यूट है, लिख लो जो कुछ भी चाहिए आपको लिख लो। यूरिया जो आपका सोल्यूट है, यूरिया क्या है आपका सोल्यूट है। यूरिया जो सोल्यूट है उसका मास कितना चाहिए, मतलब डब्ल्यू बी आपको कैलकुलेट करना है। आपका जो मेन मोटो है वो पहुंच गए हैं, क्या कैलकुलेट करना है, डब्ल्यू बी कैलकुलेट करना है। इन मेकिंग कितना बनाना आपको, solution बनाना कितना, 2.5 किलोग्राम, मतलब solution mass, solution mass, solution का मास कितना हो गया, solution पूरे solution का मास कितना है 2.5 किलोग्राम। किलोग्राम ना लिख के उसको ग्राम लिख लूं, ये लीजिए 2500 ग्राम हो गया, ग्राम में हो गया अभी इतना ग्राम लिख लिया। Solution का मास है, इतने ग्राम हमें सोलू, इतने किलोग्राम solution बनाना है 2.5 किलोग्राम, तो solution का मास हो गया 2500 ग्राम। बताइए इतना पूछना हो तो। अब सोल्यूट का mass, let let solute mass, solute का मास मैंने मान लिया, लेट सोल्यूट मास जो मैंने मान लिया वो क्या मान लिया, एक्स मान लिया। कितना मान लिया, एक्स। तो सॉल्वेंट का मास बताइए क्या रह गया, तो solvent mass is equal to, दो तीन तरीके से इस न्यूमेरिकल को बताऊंगा। Solvent mass will be equal to क्या हो जाएगा, solution के मास में से किसका माइनस कर दो, सोल्यूट का। तो 2500 ग्राम यानी कि 2500 में से x को माइनस कर देंगे तो ये किसका मास आ गया अभी, ये आपके पास सॉल्वेंट का मास। तो सॉल्वेंट मास कितना आ गया, 2500 माइनस एक्स, क्योंकि x solute का था, solution में से घटा दिया, ग्राम आ गया। हो गया अभी इतना बताओ किसी को पूछना हो तो हो गया। अब आपके पास क्या है, इसको मैं क्या कर लेता हूं, किलोग्राम में चेंज कर लो। किलोग्राम में चेंज किस करते थे तो कितना लेते थे, थाउजेंड से डिवाइड करते थे, यही था ना।
क्यों लिया भी हमने इसको सॉल्वेंट को? क्योंकि Molality दी हुई है और Molality में हमेशा सोल्यूट का मास यूज होता है, इसलिए मैंने सॉल्वेंट का मास निकाला यहाँ से और सॉल्वेंट का मास को किलोग्राम में चेंज कर लिया। अब समझ में आया, क्योंकि Molality दी हुई है। कितनी दी हुई है? 0.25 Molality का solution है। तो Molality का फॉर्मूला लिखो अब जरा। Molality is equal to क्या था? वेट ऑफ सोल्यूट डिवाइड में मोलर मास ऑफ सोल्यूट, क्योंकि इनको डिवाइड करने से क्या बन जाता है? मोल्स ऑफ सोल्यूट। डिवाइड में क्या आता है? Weight of solvent in kilogram, kilogram में चेंज करने के लिए 1000 ऊपर, वहाँ पे नहीं भी करते तो ऑलरेडी 1000 हमने लगा रखा है। यहाँ पे 1000 लगाने की कोई जरूरत नहीं थी क्योंकि हमने 1000 यहाँ पे लगा रखा है। हो गया, तो यहाँ से हटा देता हूं इसको, ये लीजिए, और इसको मैं वापस के ग्राम में ही लिख लेता हूं। ओके, ये लिख लिया भाई। इतना बताओ किसी को पूछना हो तो। अब आप अपने क्वेश्चन पे आ जाइए। अब Molality दी हुई कितनी है? Molality कितनी दी हुई है? 0.25, ये लीजिए भाई, 0.25 will be equal to, अब क्या चाहिए? Weight of solute. Weight of solute कितना था? एक्स ग्राम, मैंने माना, ये मान रखा, वेट ऑफ सोल्यूट एक्स ग्राम मान रखा, तो एक्स, क्योंकि वेट ऑफ सोल्यूट ही तो निकालना है। सोल्यूट कौन है यहाँ पे? यूरिया। सोल्यूट कौन है? यूरिया। और वाटर क्या है? सॉल्वेंट। डिवाइड मल्टीप्लाई कितना है? 1000। डिवाइड में क्या अभी आपके पास? मोलर मास ऑफ सोल्यूट, और सोल्यूट का मोलर मास, एमबी का मतलब है मोलर मास ऑफ सोल्यूट, और सोल्यूट है कौन? यूरिया। सोल्यूट है कौन? यूरिया। यूरिया आपके पास है, और यूरिया का जो फॉर्मूला होता है वो N H two C O N H two, ये होता है अभी। क्या होता है? ये होता है। अब इसका मोलर मास 60 आएगा, कैलकुलेट कर लो। देखो नाइट्रोजन का 14, एक हाइड्रोजन का एक, दो हाइड्रोजन का दो, प्लस कार्बन का 12, ऑक्सीजन का 16, नाइट्रोजन का फिर से 14, हाइड्रोजन का फिर से 2, सबका जोड़ लो भाई, कितना आ जाएगा? 30 आ जाएगा। सॉरी सॉरी 60 क्या बासठ तो नहीं आ रहा है? चौदह और दो सोलह और दो बारह अट्ठाईस, हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपके पास क्या आ जाएगा? 60 आ जाएगा। तो ये भी अपनी टेबल में लिख लेना, फॉर्मूला भी लिख लेना और यूरिया का मोलर मास भी। तो यूरिया का मोलर मास कितना? 60 multiply W A, weight of solvent कहां है? ये रहा सॉल्वेंट का वेट डब्ल्यू ए कितना है? 2500 ग्राम माइनस एक्स, तो 2500 माइनस एक्स, ये लीजिए अभी माइनस एक्स माइनस एक्स। अब इसको सोल्व कर लीजिए, अभी आपका सोल्व करने से आंसर आ जाएगा। ये लीजिए मैं यहाँ पे सोल्व करके दिखा देता हूं। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, थोड़ा सा सोल्व करूंगा, ज्यादा नहीं भी। 0.25 will be equal to x आपको चाहिए, मल्टीप्लाई 1000, डिवाइड में क्या है, ये और ये मल्टीप्लाई होगा तो पच्चीस छह डेढ़ सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह हजार हो गया, माइनस ये 60 और x की मल्टीप्लाई होगी तो 60x, इसको इधर ले आना और सोल्व कर लेना भी आपका x आ जाएगा, सोल्यूट का मास आ जाएगा। यही आपको चाहिए था। अब देख सकते हो आप, ये लीजिए मैंने जो क्वेश्चन बनाया था वो भी लीजिए, सब कुछ लीजिए। Calculate the mass of urea required in making 2.5 kilogram of 0.25 molality aqueous solution. आपका आंसर आ जाएगा। अभी एक तो तरीका है ये, बड़ा ही सिंपल है, डायरेक्ट मैंने फॉर्मूले में लगा के आपको बता दिया। इतना बताओ भी किसी को कुछ पूछना हो तो, एक तरीका तो ही है। दूसरा तरीका और देखिए इस न्यूमेरिकल का, सेकंड तरीका और देखिए, सेकंड तरीका और मैं बता देता हूं कैसे आएगा। दूसरे तरीके से और देखिए, दूसरे तरीके से और देख लेते हैं एक बार। तरीके बहुत बताऊंगा भाई, आप बस जुड़े रहिए, देखते जाइए आप। ये लीजिए अभी, calculate the mass of urea required in making 2.5 kilogram of 0.25 molality, molality aqueous solution. सब कुछ छोड़िए, जो कुछ मैं बोलता हूं उसके अकॉर्डिंग आ जाइए। देखिए क्या कह रहा हूं, पहले Molality बताइए कितनी दी हुई है। Molality दी हुई है, Molality solution की दी हुई है। एक एक चीज को बड़े अच्छे से सुनना। Molality कितनी दी हुई है, 0.25 दी हुई है। कितनी Molality दी हुई है, 0.25 Molality दी हुई है। और Molality का क्या यूनिट होती है, मोल पर किलोग्राम। होता है या नहीं होता है अभी? बिल्कुल होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। मोल पर किलोग्राम मतलब, मतलब बड़ा सिंपल है। मान लेते हैं मेरे पास ये जो था ये सोलवेंट का मास होता है और ये मोल्स होते हैं। मतलब सोलवेंट का मास, सोलवेंट मास जब एक किलोग्राम होगा, जब सोलवेंट का मास एक किलोग्राम होगा तो उसके अंदर जो सोल्यूट के मोल्स होंगे, सोल्यूट के जो मोल्स होंगे वो कितने होंगे, 0.25 होंगे। सोल्यूट के जो मोल्स होंगे वो कितने होंगे, 0.25 होंगे। जब आपके पास सोलवेंट का मास एक किलोग्राम होगा उस टाइम पे आपके पास सोल्यूट के मोल्स कितने होंगे, 0.25। इस स्टेटमेंट का मतलब ये है, बोलो समझ आया नहीं आया। अब सोलवेंट का मास तो एक किलोग्राम है, एक किलोग्राम को ग्राम में चेंज कर देता हूं मैं, ग्राम में चेंज कर देता हूं, ये लीजिए ग्राम में चेंज कर देता हूं। ग्राम में चेंज करूंगा तो कितना हो जाएगा, 1000 ग्राम हो जाएगा। ओके, अब सोल्यूट के मोल्स कितने हैं, 0.25। इन मोल्स को भी मास में चेंज कर लो, वेट में चेंज कर लो, तो सोल्यूट मास और मास में चेंज कैसे करते हैं, बड़ा ही सिंपल है, एक बार बता देता हूं। जो मोल्स दिए हुए होते हैं उनको मल्टीप्लाई कर दो किससे, उसके मोलर मास से। और यूरिया यहां पे सोल्यूट है, बता चुका हूं, और यूरिया सोल्यूट का मोलर मास 60 होता है। यहां पे यूरिया जो है वो सोल्यूट है, उसका मोलर मास 60, तो पच्चीस छिके डेढ़ सौ कितना आ गया भाई मेरे हिसाब से 15 ग्राम आ गया। कितना आ गया अभी? 15 ग्राम आपके पास आ चुका है। बोलो अभी इतना समझ आया नहीं आया? पॉइंट टू फाइव को देखो, ये कैलकुलेशन में कहीं कोई गड़बड़ हो जाए उसमें मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं होऊंगा भाई, छोटी मोटी कैलकुलेशन में गड़बड़ हो सकती है किसी वीडियो में। 15 ग्राम सोल्यूट आ गया, सोल्यूट का मास कैसे निकाला? अरे मोल्स बनाने का क्या फॉर्मूला था? मास डिवाइड में मोलर मास। अब हमें मास बनाना है तो इस मोलर मास को इधर ले आओ, तो मास इज इक्वल टू क्या हो गया? Moles, moles multiply molar mass. यही तो किया है। मोल्स कितने थे? 0.25, मोलर मास कितना था? 60। यही तो मैंने किया है और कुछ थोड़े किया है। बताओ अभी इतना पूछना है या नहीं पूछना है? हो गया अभी। अब आपको क्या चाहिए? तो अब हम देख लेते हैं एक बार, ये लीजिए 15 ग्राम। अब टोटल solution का मास, solution मास कितना आ गया अभी? solution का मास 1000 ग्राम तो था आपका सॉल्वेंट, 15 ग्राम सोल्यूट, तो टोटल कितना हो गया? 1015 ग्राम आपके पास solution हो गया। बताइए अभी इतना पूछना है क्या? अब देखिए, अब स्टेटमेंट मेरी ध्यान से सुनना जो मैं बोल रहा हूं उसको, अब मेरी स्टेटमेंट सुनना। जब आपके पास solution 1015 ग्राम है, when the solution is 115 ग्राम, जब solution आपका कितना है 115, 1015 ग्राम, 1015 ग्राम जब solution है तो उसमें सोल्यूट कितना है 15 ग्राम, सॉल्वेंट कितना है 1000 ग्राम। तो when the solution is 1015 gram then the solute is, then the solute is, तब सोल्यूट कितना है भाई 15 ग्राम। बोलो इतने लिखने में कोई दिक्कत है, कोई आपत्ति है आपको? 1015 ग्राम जब आपका solution है तो उसमें सोल्यूट 15 ग्राम है, इसमें कोई आपत्ति, कोई दिक्कत? आप कहोगे नो सर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो 1 ग्राम अगर मेरे पास solution होता तो उसके अंदर सोल्यूट कितना हो जाता, उसके अंदर सोल्यूट कितना हो जाता 15 डिवाइड में 1015। बताइए भी इतने ग्राम आपका सोल्यूट हो जाता, इतना भी ठीक है। लेकिन अब आपके पास ओरिजिनली आज ये solution दिया हुआ कितना था, आपके पास solution कितना दिया हुआ था भाई 2.5 किलोग्राम दिया हुआ था, यानी कि 2.5 किलोग्राम को ग्राम में चेंज करूंगा तो 2500 ग्राम या 2500 ग्राम। अब आपसे यही तो क्वेश्चन है, अगर मेरे पास <clears throat> अगर मेरे पास solution 2500 ग्राम होगा तो उसमें सोल्यूट कितना होगा, यही तो निकलवा रखा है। It will be equal to 15 divide में 1015 और मल्टीप्लाई 25। निकाल लेना भी, इतने ग्राम आ जाएगा आंसर आपका। और बाकी तरीकों से करोगे, गड़बड़ करोगे, थोड़ा सा डिफरेंस आता है 0.5 तक का, दूसरे तरीकों से निकालोगे कभी आंसर सही नहीं आएगा। अभी ये आपके पास है, दोनों तरीके मैंने आपके सामने रख दिए हैं, देख लीजिए, कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो। ये आपके पास था भाई दूसरा तरीका, आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो। एक बार देख लीजिए ध्यान से, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं भाई, ये भी आपने देख लिया होगा। एक न्यूमेरिकल और है, बड़ा सिंपल सा ही, इसी में सेकंड न्यूमेरिकल पढ़िए आप, नहीं सेकंड नहीं भी, इसी में थर्ड न्यूमेरिकल पढ़िए, ये लीजिए, इसी में थर्ड न्यूमेरिकल पढ़िए। क्या है ये, फर्स्ट, ये सेकंड यहां तक, और ये थर्ड न्यूमेरिकल है। क्वेश्चन नंबर 1, 2 और ये, ये क्वेश्चन नंबर 1, ये आपके पास हो गया 2, और ये 3 और ये 4, ये 4 क्वेश्चन थे। अब यहां से यहां तक देखिए, What will be the mass of a 0.5 molality solution? What will be the mass of a 0.5 molality solution of sodium acetate? Sodium acetate का solution है भाई। सोडियम एसीटेट यहाँ पे किसका काम करेगा? सीधी सी बात है, सोडियम एसीटेट का क्या फॉर्मूला होता है पहले यही लिख देता हूं। सोडियम एसीटेट का फॉर्मूला भी याद कर लो भाई, ये लो C S three C O O N A होता है। ये आपके पास है सोडियम एसीटेट, मतलब ये आपका सोल्यूट है, मतलब ये आपका सोल्यूट है। क्वेश्चन को समझो फिर आगे बढ़ो भाई। सोडियम एसीटेट का solution है, जिसका solution होता है वो सोल्यूट होता है, और कितना है? 0.5 molality का है। कितने molality का है? 0.5 molality, जिसको मैं क्या लिख सकता हूं? 0.5 मोल पर किलोग्राम। मतलब यहां पे जो सोलवेंट है, यहां पे जो सोलवेंट है वो कितना है? 1000 ग्राम या 1 किलोग्राम। तो उसमें सोल्यूट के जो मोल्स हैं, सोल्यूट मोल्स, सोल्यूट के जो मोल्स हैं वो कितने हैं? सोल्यूट के मोल्स हैं 0.5 मोल्स। बताइए भाई इतना लिख सकते हैं या नहीं? इस स्टेटमेंट का मतलब ये लिख सकता हूं या नहीं लिख सकता हूं? हो गया। अब ये कह रहा है solution 0.5 molality का solution है, उसका मतलब मैंने निकाल लिया। ऑफ वाटर, उसके अंदर अपने क्या करना, mass of, what will be the mass of 0.5 molality solution of sodium acetate. Sodium acetate का solution है 0.5 molality का, उसका मास निकालना है। कब निकालना है? जब उस solution के अंदर सोडियम एसीटेट के मोल्स कितने रह जाते हैं? 0.15।
आपके पास solution जब स्टार्टिंग में बनाया था तो वो 0.5 Molality का बनाया था, वो अब भी 0.5 Molality का है, लेकिन उस solution का मास आपको तब बताना है जब उसके अंदर सोडियम एसीटेट के कितने मोल्स होंगे, 0.15। तो यहाँ पे लिख लेते हैं सोडियम एसीटेट के जो मोल्स हैं, सोडियम एसीटेट के जो मोल्स हैं, सोडियम एसीटेट के जो मोल्स हैं वो कितने होने चाहिए, 0.15 होने चाहिए। लेकिन इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग तो सोडियम एसीटेट के मोल्स कितने हैं, 0.5, लेकिन हमें कितने चाहिए, 0.15। आ गया आपका आंसर, देखिए क्या आ गया, बड़ा सिंपल आंसर आया है। जब आपके पास वहन सोडियम एसीटेट, सोडियम एसीटेट को मैं एस से लिख रहा हूँ, एस ए से डिनोट कर रहा हूँ, सोडियम एसीटेट है वो 0.5 moles, then, then mass of solution. अरे मास ऑफ solution तो अभी बनाया नहीं, चलो पहले मास ऑफ solution बनाते हैं, अभी इसको हटा देता हूँ एक बार। जब आपके पास क्या होगा, <clears throat> सोडियम एसीटेट 0.15 मोल्स होंगे सोडियम एसीटेट के, तो उस टाइम पे solution का मास पूछ रहा है। लेकिन उससे पहले इसी स्टेटमेंट को आगे बढ़ाता हूँ। क्या बढ़ा रहा हूँ भाई, सोल्वेंट का मास आ गया, सोल्यूट का मास बनाओ। सोल्यूट का मास बनाने का तरीका क्या बता था, जितने मोल्स हैं उसको मल्टीप्लाई कर दो उसके मोलर मास से। तो सोडियम एसीटेट का मोलर मास देखिए, ये तो मुझे भी नहीं पता क्योंकि ऐसी चीजों को हमें कैलकुलेट करना होता है। कार्बन का 12 प्लस हाइड्रोजन का 3, 12 और 3 15, कार्बन का फिर से 12 27, ऑक्सीजन 2 है तो 32, 32 और 27 59, प्लस इसका कितना होता है 23, सबका जोड़ लो, 59 और एक 60 और 20 80, 82, कितना हो गया अभी 82, 82 हो गया मोलर मास। मल्टीप्लाई इसके मोल्स कितने थे, 0.5 मोल्स थे, वहाँ के अकॉर्डिंग देख रहा हूँ पहले 0.5 मोल्स थे, तो इसके मोल्स 0.5 हैं और 0.5 को 82 से मल्टीप्लाई करोगे तो पाँच दूनी दस, एक, पाँच अठे चालीस और एक इकतालीस, मतलब 41 ग्राम आ गया। कितना आ गया अभी, तो सोल्यूट मास आपके पास कितना आ गया, सोल्यूट मास आपके पास कितना आ गया, 41 ग्राम। जब सोल्यूट का मास 41 ग्राम है तो solution का मास कितना हो गया, solution मास, solution मास कितना हो गया अभी, सोलवेंट और सोल्यूट का जोड़ दो, सोलवेंट का 1000, इसका 41, कितना हो गया 1041 ग्राम। अब तो सही हो गया ना। अब वापस स्टेटमेंट पे आइए। अब ये कह रहा है हमारे पास solution का मास 1041 ग्राम है, कब, जब उसके अंदर कितने मोल्स हैं सोडियम एसीटेट के, 0.5। तो वहन, अब लिख सकता हूँ when sodium acetate है वो 0.5 moles, then, then, then mass of solution, then mass of solution कितना है अभी, then mass of solution is equal to 1041 gram. इतना बताइए भी समझ आया नहीं आया। जब आपके पास पॉइंट, सोडियम एसीटेट के 0.5 मोल्स हैं तब solution का मास है 1041 ग्राम। अगर हमारे पास सोडियम एसीटेट के एक मोल हो जाएँ, अगर सोडियम एसीटेट के एक मोल्स हो जाएँगे तो जो solution का मास है वो कितना हो जाएगा अभी, solution का मास हो जाएगा 1041 डिवाइड में 0.5, क्योंकि आगे की क्वांटिटी कहाँ पे चली जाती है, डिवाइड में। लेकिन हमारे पास सोडियम एसीटेट के मोल्स थे कितने, 0.15 अगर हो जाएँ, अगर हमारे पास 0.15 मोल्स हो जाएंगे, then the mass of solution will be equal to 1041 divide में 0.5 और मल्टीप्लाई में कौन चला जाएगा, 0.15। इतने ग्राम आपके पास क्या आ जाएगा अभी, इतने ग्राम आपके पास solution का मास आ जाएगा। क्योंकि जब solution के अंदर 0.5 मोल्स थे, इन स्टेटमेंट से निकाला तो 1041 ग्राम solution का मास था। एक मोल अगर इसके अंदर होते तो वो डिवाइड में 0.5 और 0.15 है तो ये आ गया। ये लीजिए अभी आप एक बार पढ़ लीजिए, इसको अच्छे से देख लीजिए और समझ लीजिए। मैंने सिर्फ और कोई चेंज नहीं किया है। क्वेश्चन को समझिए और पढ़िए, ध्यान से देखिए अभी। और आज के लिए इतना ही काफी है अभी, बाकी हम न्यूमेरिकल्स इनके और आगे बढ़ाएंगे धीरे धीरे <clears throat> हम करते जाएंगे भी अब टर्म्स को, अब छोड़ेंगे नहीं इन सब चीजों को। न्यूमेरिकल्स भी करेंगे इनके, अदर चीजें भी करेंगे, सब कुछ करेंगे इनके ऊपर। तो न्यूमेरिकल्स भी देखेंगे, एवरीथिंग, कोई भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं जाएगा आपका, कोई भी सिंगल क्वेश्चन भी नहीं छोड़ूंगा। ओके, तो आपने देख लिया होगा। Thank you and have a nice day मेरे मेरे प्यारे प्यारे साथियों। जब आपका सपोर्ट रहेगा तो जल्दी से हम लाइव आएंगे, लाइव आएंगे, आप भी क्वेश्चन पूछ सकोगे और प्रत्येक कमेंट का आपका आंसर दिया जाएगा। Okay, thank you and have a nice day.